किसानों के लिए वरदान साबित होगा नैनो लिक्विड यूरिया। नमस्कार। Pariksha Idea के इस वीडियो में आज हम जानेंगे नैनो लिक्विड यूरिया के बारे में। नैनो लिक्विड यूरिया इन दिनों पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। ऐसा माना जा रहा है कि इसके उपयोग से कृषि क्षेत्र की काया पलट सकती है। तो आइए विस्तार से चर्चा करते हैं नैनो लिक्विड यूरिया के सभी पहलुओं पर। साथ ही कृषि में नाइट्रोजन के महत्व और सामान्य यूरिया की भूमिका पर भी प्रकाश डालेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुजरात के कलोल में नैनो लिक्विड यूरिया प्लांट का उद्घाटन किया। यह देश का पहला नैनो लिक्विड यूरिया प्लांट है। इसके उपयोग से फसल की पैदावार में ज़्यादा वृद्धि होगी, इसलिए एक ultra modern nano fertiliser plant की स्थापना की गई है। इस प्लांट को लगभग 175 करोड़ रुपए की लागत से तैयार किया गया है, जिसमें प्रत्येक दिन 500 मिलीलीटर की करीब डेढ़ लाख के बोतलों का उत्पादन किया जाएगा। देश में बढ़ते खाद की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए नैनो लिक्विड यूरिया को बेहद अहम माना जा रहा है। नैनो लिक्विड यूरिया के आधे लीटर में चालीस हज़ार पीपीएम नाइट्रोजन उपलब्ध होता है, जो एक बैग सामान्य यूरिया के बराबर नाइट्रोजन पोषक तत्व प्रदान करता है। ऐसी उम्मीद है कि नैनो लिक्विड यूरिया देश के कृषि क्षेत्र का कायापलट कर सकता है। नैनो लिक्विड यूरिया की बढ़ती मांग को देखते हुए इफ्को गुजरात के कलोल में इसके प्लांट की शुरुआत करने जा रहा है। इस प्लांट के शुरू होने के बाद देश में नैनो लिक्विड यूरिया की कमी दूर हो जाने की उम्मीद जताई जा रही है। यदि ऐसा हुआ तो किसानों को खाद की किल्लत का सामना भी नहीं करना पड़ेगा। नैनो लिक्विड यूरिया के फायदे। यह फसल के नाइट्रोजन की आवश्यकता को प्रभावी ढंग से पूरा करता है। साथ ही पत्तों में प्रकाश संश्लेषण बढ़ाने, जड़ों के बायोमास एवं शाखाओं को बढ़ने में मदद करता है। इफ्को के अनुसार धान, आलू, गन्ना, गेहूँ और कई तरह की सब्जियों की फसलों पर इसके बहुत अच्छे परिणाम देखे गए हैं। विशेषज्ञों का कहना है कि इसके इस्तेमाल से पर्यावरण, पानी और मिट्टी भी प्रदूषित नहीं होंगी। इसका ट्रांसपोर्टेशन और रखरखाव खर्च भी बहुत कम है। इफ्को ने की है खोज। नैनो लिक्विड यूरिया को इफ्को ने विकसित किया है और इसका पेटेंट भी उसी के पास है।
इसका परीक्षण चौरानवे से अधिक फसलों पर किया जा चुका है। इफ्को के मुताबिक नैनो लिक्विड यूरिया के इस्तेमाल से सामान्य यूरिया की खपत में 50 प्रतिशत तक की कमी हो सकती है। नैनो लिक्विड यूरिया एकमात्र नैनो फर्टिलाइज़र है जिसे भारत सरकार द्वारा मान्यता दी गई है। नाइट्रोजन के फायदे। नाइट्रोजन कृषि क्षेत्र में बहुत मायने रखता है, क्योंकि किसानों के लिए अच्छी फसल की पैदावार प्राप्त करने में यह काफ़ी सहायक है। नाइट्रोजन यौगिकीकरण राइजोबियम, एटोजोबैक्टर, नॉस्टॉक, एनाबीना नामक जीवाणुओं द्वारा मिट्टी में प्राकृतिक रूप से होता है। कुछ नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया एवं कुछ पौधों के समूहों के साथ सहजीविता से होता है। फसलों में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए किसान यूरिया का इस्तेमाल करते हैं।
उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अपने वैल्यूएबल सुझाव और फीडबैक कमेंट सेक्शन में देना ना भूलें। हमारा वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।